हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी लड्डू की रेसिपी। तो ये वो लड्डू है जो मैंने सौम्या को बेंगलोर जाते समय बना कर दिया था। तो सौम्या ने तो बोला था बेसन के लड्डू बनाने को, लेकिन मैंने सोचा कुछ हेल्दी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, गुड़ भी है, चीनी भी है और बेसन के साथ में थोड़ा सा बन लूँगी मैं गेहूँ का आटा और गोंद लिया है। तो कई चीज़ें हैं वो मैं बार बार जैसे जैसे मैं बनाती जाऊँगी आप देखते जाइएगा। तो पूरा स्टेप ध्यान से देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लड्डू बना था। और ये बेसन के लड्डू के साथ ही साथ ही ड्राई फ्रूट्स और बाकी चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो सबसे पहले तो दो कटोरी मैंने लिया है बेसन, तो उसे एक कटोरी घी में मैं भून रही हूँ। अच्छी तरह से खूब बढ़िया सा भूनना है जब तक कि एकदम बढ़िया सा कलर ना आ जाए और खुशबू भी आने ना लग जाए तब तक। तो हुआ ये कि सौम्या से मैंने पूछा कि कुछ ले जाओगी तो मैं लड्डू वगैरह बना दूँ, तो सौम्या ने बोला बेसन का लड्डू बना दो। तो जो चीनी के बोरे में बनता है नॉर्मल वाले लड्डू उसने बोले थे, तो मैंने चीनी का बोरा मंगा भी लिया था। लेकिन बाद में सोचा कि जब मैं बना ही रही हूँ तो कुछ हेल्दी लड्डू बनाऊँ, जो कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह मिला के बनाऊँ, जिससे कि खाने पे एक लड्डू भी खा ले तो कुछ तो अच्छा चीज़ पेट में जाए। तो बस इसी पर्पज़ से मैंने ये लड्डू बनाया। वैसे ये लड्डू मैंने ना कभी ट्राई किया है, ना कभी कहीं बनाते हुए किसी को देखा भी था। तो खुद ही मैंने सोचा कि थोड़ा सा गेहूँ का आटा ऐड करके और बाकी सारे ड्राई फ्रूट्स के साथ मैं इसे बना लेती हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने बेसन को भून लिया है। जिस तरह से बेसन के लड्डू में बेसन को भूना जाता है वैसे ही भून लिया है और उसे भून कर अच्छी तरह से देखिए जैसा कि एकदम एक कटो, दो कटोरी बेसन था और उसमें एक कटोरी मैंने घी डाला था और भूनते भूनते ये इस तरह का टेक्सचर हो गया है। बेसन को निकाल कर अलग रख दिया है और अब मैंने लिया है एक एक कटोरी आटा है, तो दो कटोरी बेसन था और एक कटोरी लिया है आटा। सेम कटोरी से ही सारे मेज़रमेंट किए हैं और इसमें भी जितना ज़रूरत थी घी की उतना डाला है, इसमें ज़्यादा घी मैंने नहीं डाला है, ठीक ठाक घी डाला है जितने से कि अच्छे से आटा भून जाए। तो बढ़िया सा कलर आने तक और खुशबू आने तक गेहूँ के आटे को भी मैं भून ले रही हूँ। तो वैसे तो सौम्या को बहुत लड्डू वगैरह पसंद नहीं है, लेकिन हाँ कुछ कुछ लड्डू वो खा लेती है, जैसे बेसन के हुआ या और भी कभी-कभी कोई लड्डू जस मूड के ऊपर है जो पसंद आ जाए। तो फ़िलहाल तो मैंने ये वाला लड्डू ट्राई किया है और उसे पसंद भी आया था। तो जो बेसन मैंने भून के रखा है एक अलग बर्तन में, उसी में मैंने चीनी का बूरा डाल दिया है दो कटोरी के लगभग। तो दो कटोरी बेसन ही था और दो कटोरी ही चीनी का बूरा डाल दिया है। तब तक वो उसमें पिघलता रहेगा थोड़ा-थोड़ा गर्माहट से। और इधर मैंने आटा जो मैं भून रही थी उसमें मैंने डाल दिया है खरबूजे के बीज। तो चटकने लगे हैं इसमें खरबूजे के बीज अच्छी तरह से।
और आटे को भी भून कर मैंने इसी में मिक्स कर दिया है। तो एक बड़ा बर्तन ले लिया है, इसी में सारी चीज़ें मिक्स करती जाऊँगी। तो कोई भी लड्डू अगर बनाएँ तो एक बर्तन एक ले लें जिसमें कि सारा सामान भूनते हुए और भून पीस कर जो भी तैयार करें वो एक जगह इकट्ठा होता रहेगा तो लड्डू बनाने में आसानी होती है। तो बस अब गेहूँ भी भुन गया है और बेसन भी भुन गया है। अब मैं डाल रही हूँ घी दोबारा से और सारे ड्राई फ्रूट्स मैं भून कर निकालने वाली हूँ। तो बारी बारी से सारे ड्राई फ्रूट्स अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये है गोंद। गोंद मैंने एक कटोरी लिया है। गोंद बाकी सारे ड्राई फ्रूट्स से थोड़ा ज़्यादा मात्रा में मैंने लिया है, क्योंकि गोंद का टेस्ट बेसन के साथ बहुत ही अच्छा आता है। और लास्ट में मैं ये डाल रही हूँ कद्दू के बीज, खरबूजे के बीज और बादाम और पोस्ता दाना। तो गोंद को तो हल्का सा मैंने इस कुटनी की जो वो है, पत्थर है, उससे कूट लिया है। तो पता नहीं क्यों ये बद, मेरे गोंद ना ब्राउन ब्राउन से हो जाते हैं, बाकी सबके वाइट वाइट से रहते हैं, मुझसे ज़्यादा तल गए हैं, क्या बात है। तो अच्छे तक फ्राई होने तक मैंने इसे फ्राई किया जब तक कि वो चटके, और लेकिन बाद में इसका कलर थोड़ा डार्क हो जाता है। खैर, बाकी चीज़ें तो ठीक ही हैं इसकी तो थोड़ा घी के साथ ही देखिए इस तरह से कुट गया है ये। और ये जो मैंने अलग से फ्राई किया है, इसे मैं पीसने वाली हूँ मिक्सर में और काजू को मैं केवल कुटनी से ही थोड़ा थोड़ा तोड़ ले रही हूँ तो थोड़े थोड़े टुकड़े कर ले रही हूँ काजू के, बाकी मेवे मैं पीसने वाली हूँ। तो ये काजू और पिस्ता है, इसे मैंने केवल कूटा है और कद्दू के बीज और बादाम और पोस्ता दाना मैं पीस कर डालने वाली हूँ। और जो बाकी जो घी कढ़ाई में बच गया था वो भी मैंने इसी मिक्सचर में मिक्स कर दिया है और सारी चीज़ें तैयार करके मैं उसी में मिला दूँगी। ये मैं अभी बाद में पीसूँगी, अभी गर्म है। तो इधर मैंने कढ़ाई पर डाल दिया है, एक कटोरी के करीब है गुड़ और एक ही कटोरी के करीब है चीनी। एक कटोरी का एक कटोरी से कम ही है चीनी। तो जितना मैंने गेहूँ का आटा लास्ट में ऐड किया है ना, पहले मैं मिलाने नहीं वाली थी, बाद में जब मिलाया है तो उस गेहूँ के आटे के बराबर भी मैंने गुड़ और चीनी ये ले लिया है। तो बेसन के बराबर तो मैंने चीनी का पूरा ही मिला दिया था। और बाकी की जो मिठास गेहूँ के आटे से जो थोड़ा कम हो रही थी वो मैंने इस गुड़ को डालकर पूरी की है। और इधर बादाम और खरबूज के बीज और कद्दू के बीज और पोस्ता दाना ये सब मैंने मिक्स करके जो पीसा है वो भी ऐड कर दिया है इसी में।
और बहुत ही अच्छी खुशबू हर चीज़ की मिल के आने लग गई है बेसन के साथ। और लास्ट में ये डाल दिया है गोंद जो मैंने कूट लिया था। और ये काफ़ी अच्छा लड्डू है, हेल्दी है, चूँकि इसमें गोंद मिला है, कद्दू के बीज मिले हैं और बाकी ड्राई फ्रूट्स तो मिले ही हैं, पोस्ता दाना मिला हुआ है। तो सर्दियों के लिए और ख़ासतर की हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। और कद्दू के बीज का बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है खाने पर, स्किन के लिए, हेयर के लिए और भी बॉडी के कई पार्ट्स हैं जहाँ पर कद्दू के बीज को खाने से आपको लाभ मिलता है। तो इसके साथ ही मैं गुड़ भी डाल दे रही हूँ। तो मतलब ये लड्डू ऐसा है कि इसमें हर तरह की अच्छी अच्छी चीज़ें ही पड़ी हैं और एक पौष्टिक और एक बहुत ही टेस्टी लड्डू बन के तैयार होने वाला है। और इस गुड़ को जो मैंने घोल दिया है, गुड़ पिघलने तक ही खाली पकाया और इसमें डाल दिए हैं थोड़े से केसर के धागे। तो एक और भी, एक और अच्छी चीज़ इसमें ऐड हो गई है इसी केसर के साथ ही। तो देखिए अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपको भी बच्चों को कुछ हेल्दी खिलाना चाहते हैं, आप जैसे अलसी के लड्डू हुए या सोंठ के लड्डू हुए या मेथी के लड्डू हुए, बच्चे खाना नहीं चाहते हैं, लेकिन बेसन के लड्डू के साथ अगर आप इन सब चीज़ों को ऐड कर देंगे ना तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा और वो खा लेंगे और उन्हें अच्छा लगेगा। तो ट्राई ज़रूर करिएगा ये वाले लड्डू की रेसिपी। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से इलायची का पाउडर और उसके लिए मैंने इलायची को कुटनी में अच्छी तरह से कूट लिया है और उसके साथ ही मैं ऐड करूँगी ये सफ़ेद मिर्च यानी वाइट पेपर। तो एक चम्मच के करीब ये है और एक चम्मच है इलायची का पाउडर। तो दोनों को ही इसमें मैं मिक्सचर में डाल दूँगी, इससे अच्छी सी खुशबू आएगी और जो वाइट पेपर है ये भी बहुत ही अच्छा होता है हमारी बॉडी के लिए। तो बस अभी लड्डू देखिए केवल घी ही अभी पड़ा है, लड्डू बनने लग गया है। बस इसमें हमें मिलाना है जो गुड़ हमने पिघला कर रखा हुआ है। तो थोड़ा सा ठंडा हो जाए गुड़ तब मैं ऐड कर रही हूँ, क्योंकि अगर दोनों चीज़ें गर्म रहेंगी तो लड्डू हमारा थोड़ा हार्ड हो सकता है। तो दोनों चीज़ें थोड़ी सी ठंडी रहेंगी तो लड्डू सॉफ्ट बनते हैं। कोई भी लड्डू बनाने में चाशनी और जो मिक्सचर है दोनों अलग-अलग थोड़ा सा गुनगुना या ठंडा ही रखें तो बेटर रहता है। तो बस अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और बस हमारा लड्डू लगभग बनकर तैयार है। बस अब इसे हमें शेप देना है। तो चलिए अब इसे शेप देकर लड्डू बना लेते हैं। और ये रेसिपी थोड़ा शेयर करने में मुझे थोड़ा सा लेट हो गया आ, क्योंकि टाइम ही नहीं मिला। इधर बीच कई और रेसिपीज़ भी आपके साथ शेयर की और भी कुछ वीडियोस शेयर किए। तो मुझे ध्यान आया कि मैंने आपसे बोला था कि मैं ये लड्डू की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस मैं अब आज ये लड्डू की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे बिल्कुल ट्राई करें और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये लड्डू। और ड्राई फ्रूट्स आप जितने चाहें उतने इसमें डालें। गोंद का बहुत ही बड़ा इसमें टेस्ट में इसके असर आएगा। गोंद आप अच्छी तरह से डालें। जैसे बेसन है तो उसका आधा तो गोंद डाल ही दें। जैसे कि दो कटोरी बेसन मैंने एक कटोरी गोंद ऐड किया है। बस इस तरह से लड्डू को शेप देते हुए लड्डू बना लें और टेस्टी और हेल्दी और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लड्डू तैयार है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, रेसिपी भी पसंद आई होगी और पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा और अपना साथ यूँ ही बनाए रखिएगा। मिलेंगे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो एंड ब्लॉग में और मेरे शॉर्ट्स भी आप देखते हैं, आपको पसंद आते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो छोटी छोटी जो रेसिपीज़ डेली की हैं वो मैं अक्सर शॉर्ट्स में डालती रहती हूँ। तो बस देखिए बातों बातों में बन के तैयार हो गए हैं लड्डू और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी लड्डू आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा और ट्राई करके बताइएगा कि आपके कैसे बने। चलिए फ्रेंड्स फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, खुश रहें और देखते रहें Zindagi Rozana with Shweta. आइए एक लड्डू मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट है और अंदर मेवे आपको थोड़े थोड़े दिखाए, चूँकि सारे मेवे मैंने पीस दिए हैं जिससे बच्चों को पता ना चले इसमें कितने मेवे पड़ चुके हैं, इस वजह से मैंने पीस भी दिए हैं। तो जो बच्चे मेवे नहीं खाते हैं आप उन्हें इस तरह से खिला सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, एंड बाय बाय।